हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। देखिए कन्वोल्यूशन से रिलेटेड हम क्वेश्चन कर रहे थे, ये उसी का नेक्स्ट पार्ट है। एक्स टी इक्वल्स टू दे रखा U T and S T equals to दे रखा ई की power minus T for T greater than equals to zero के लिए। X T convolution S T find करना हमें। देखिए कैसे करते हैं फाइंड। एक्स टी दे रखा है पहले, उसको, उसको किसमें चेंज करना है, टो में। टी को किससे रिप्लेस कर देते हैं, टो से, ठीक है। सेकंड ऐसे एच टी को ई की power minus T for T greater than equal to G, तो इसको क्या करेंगे, टी को टी माइनस टो से रिप्लेस कर देंगे। तो ये हो जाएगा एच ऑफ टो ई की पावर माइनस, दे एक सेकेंड रुको, इसको भी अभी मैं टी से टो ही रखता हूँ, for tau greater than equal. देखो कहाँ पे आसान पड़ेगा, मैं यहाँ पे सोचना है। मैं क्या करता हूँ, इस वाले में टी माइनस टो रिप्लेस करता हूँ, ठीक है। टो को टी को किससे रिप्लेस करता हूँ, टी माइनस टो से। तो इसको हम रिप्लेस करते हैं टी माइनस टो से, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ बड़ा बड़ा एक्स टी माइनस टो और यू टी माइनस टो। तो कन्वोल्यूशन कैसे फाइंड करते हैं, एक्स टो एच टी। मैंने दो फॉर्मूले बताए थे, कोई से चाहे एक्स को पहले ले लो क्या एच को पहले ले लो, ठीक है। X T minus tau H tau D tau, ठीक है। इस टाइप से कन्वोल्यूशन फाइंड करते हैं, ये कन्वोल्यूशन का फॉर्मूला। अब देखिए कैसे करना है इसको। पहले क्या करेंगे, ग्राफ बनाएँगे, देखेंगे कि कौन इसमें किसमें क्या कॉमन आ रहा है। तो पहले एच ऑफ टो का ड्रॉ करो, ई, ई की पावर माइनस टो है फॉर टो टी ग्रेटर देन, तो ये इसका ग्राफ किस टाइप से बनेगा, इस टाइप से। ये क्या हो गया हमारा ई की पावर टो का ग्राफ, ठीक है। सेकंड बनाना हम हमें, अब देखिए यहाँ पे इसके साथ टी आ रहा, टी कांस्टेंट हो, होता है, टी की वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी और जीरो भी हो सकती है, ठीक है। इसमें तो यहाँ पे देखो, अगर मैं केस वन लेके चलूँ, अगर टी की वैल्यू जीरो हो, ठीक है, तो ये हमारे पहले बन गया। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ case one when T equals to zero, अगर टी जीरो हो तो ये कितना हो जाएगा, एक्स माइनस टो और ये यू माइनस टो। तो यू माइनस टो को कैसे ड्रॉ करेंगे, ये, ये तो हो गया, देखिए यू ऑफ टो, ये यू ऑफ टो हो गया। हमें क्या चाहिए, यू ऑफ माइनस टो, तो यू ऑफ माइनस टो किस साइड जाएगा, इस साइड। तो हमें इन दोनों का देखना, हमें क्या करना, हमें इन दोनों का मल्टीप्लाई चाहिए, यानी कॉमन एरिया चाहिए। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, क्या को, क्या कोई कॉमन एरिया आएगा, नहीं आएगा, ठीक है। इन दोनों, इसका और इसका मल्टीप्लाई करो, ये इधर की तरफ है, ये इधर की तरफ है, कोई एरिया नहीं आएगा, यानी y ऑफ टी आउटपुट, इसको मैं y ऑफ टी कहता हूँ, जीरो होगा for t equals to zero, ठीक है। पहला केस आया। केस नंबर टू, ऐसे ही case number two, when t less than zero, अगर टी लेस देन जीरो तो हमारा यानी टी नेगेटिव, टी नेगेटिव यानी ये क्या हो जाएगा, t u x minus tau, minus t minus tau, तो ये क्या हो जाएगा, x minus t minus tau is equals to u minus t minus tau, ठीक है। तो हमें ये ड्रॉ करना, तो पहले क्या ड्रॉ करूंगा मैं, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, u minus tau minus t, तो पहले टो माइनस टी ड्रॉ कर, करूंगा, you to minus T क्या होगा, you to minus T, तो आगे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। ये क्या हो गया, टी हो गया। नेक्स्ट क्या करूंगा मैं उसका, देखिए इधर मैं इसका क्या करूंगा मैं, उसका फोल्डेड वर्जन बनाऊंगा। तो फोल्डेड वर्जन बनाने के लिए क्या हो जाएगा, इधर आ जाएगा टी की जगह माइनस टी पर आ जाएगा u minus tau minus t. अब देखो इसकी मल्टीप्लाई करनी है मुझे ओरिजिनल सिग्नल के साथ, मल्टीप्लाई करो, ये सिग्नल माइनस टी से इधर है, ये सिग्नल जीरो से इधर है, तो सिग्नल आउटपुट क्या हो जाएगा, अगेन जीरो हो जाएगा। तो y of t is zero for t less than zero, ठीक है। टी ग्रेटर देन जीरो के लिए बनाओ, next t greater than zero के लिए मैं बनाता हूँ, तो किस टाइप का बनेगा, देखो यहाँ पे इसी सिग्नल को, तो मेरा सिग्नल जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, एक्स टी माइनस टो, ठीक है, टी ग्रेटर देन जीरो तो यू टी माइनस टो, इसको मैं कैसे लिखता हूँ, u minus tau plus t, ये इतना लिख लिए। तो इसको ड्रॉ करो, यू पहले यू टी कितना होगा, टो प्लस टी ड्रॉ होगा, तो ये क्या एडवांस हो जाएगा, ठीक है, माइनस टी। ये ड्रॉ करने तो आते होंगे, अगर नहीं देखी है वीडियो तो जाके देख लें। तो उसका अब इसका क्या कर दूंगा मैं, फोल्डेड वर्जन कर दूंगा। पीछे मैंने सारी वीडियोस डाले हुए हैं, जो भी आ, अगर ये ग्राफ ड्रॉ नहीं करने आते हैं वहाँ जाके देख लें, आ, मतलब playlist में signal and system की सारे मिल जाएंगे। इसका फोल्डेड वर्जन बनाओ, फोल्डेड वर्जन ये बन गया, ठीक है। तो अब हमें convolution चाहिए यानी कॉमन एरिया। यहाँ पे देखो ये मेरे पास दो सिग्नल है, एक ये है, एक ये है, एक ये है। तो मेरे पास कॉमन एरिया क्या आएगा, देखिए ये इधर इधर तो इसमें कुछ है नहीं, तो इस वाला पार्ट तो कुछ आना नहीं है, जो भी आएगा इस साइड ही आएगा, ठीक है। कहाँ तक आएगा, टी तक, तो यहाँ तक टी तक आएगा। देखो इधर मैं रिजल्टेंट सिग्नल बना रहा हूँ, चलो मैं एक बार और दिखा दे रहा हूँ कैसे। ई की पावर माइनस टो, इसकी मल्टीप्लाई करनी है मुझे किसके साथ, जो मेरा ओरिजिनल सिग्नल आया है u minus tau plus T, इसके साथ मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। तो मेरा ये सिग्नल कहाँ तक कॉमन रहेगा, जहाँ तक ये टी रहेगा, ठीक है। तो मेरा कॉमन सिग्नल कहाँ तक आएगा, इस टाइप से आएगा, है ना। तो ये सिग्नल कॉमन आया मेरा जीरो से लेकर टी तक, टी तक, ठीक है। तो ये ये वन होगा ई की पावर माइनस टू। तो कॉमन एरिया आ चुका हमारे पास। तो हमारा आउटपुट जो है X T convolution H T कितना आ जाएगा, जीरो से लेकर टी तक गया वो, ठीक है, इन टू ई की पावर माइनस टो, ई की power minus tau D tau, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ई की power minus tau minus one zero to T E की पावर माइनस टी माइनस ई की पावर जीरो हो जाएगा वन अपॉन माइनस वन, तो ये कितना बचा वन, सॉरी ये वन ई की पावर माइनस टी। तो हमारा जो आंसर आ चुका है, ठीक है। तो हमारा कन्वोल्यूशन को अगर मैं पूरे आउटपुट को लिखता हूँ तो क्या कि, किस टाइप से लिखूंगा, इसकी वैल्यू वन माइनस ई की पावर माइनस टी होगी for t greater than zero के लिए, जीरो होगी for t less than equals to के लिए।